समस्कार दोस्तु वेलकम बेक आउर चैनल आपके दिमाग में बहुत सा रहते होंगे कि यार कुंसा टाइम सही है मार्केट के अंदर इंवेश्टमेंट करने के लिए कब इंवेश्टमेंट करें क्या पता कितना गिरेगा इतना तु देखे मार्केट गिर चिकाए वापस इंवेश्टमेंट करना चीए और कब हमारे लिए इंवेश्टमेंट करना बिल्कुल सही रहेगा और हमारे लिए बहुत ज़्यादा प्रोफीटेबल भी हो सकता है तो जिहां दोस्तों इसका एक बताऊंगा आपको इंडिकेटर जिसका नाम है मार्केट मूड इंडेक्स अब यहां पर देखिए एक इंडिकेटर है यह मार्केट मूड इंडेक्स यह जनरली बताता क्या है आपको सही वेल्योशन सही प्राइज बता देगा कि यह इस लेवल पर मार्केट में खरीद देने का सही टाइम है इस लेवल पर आप ज़्यादा प्रोफीटेबल हो सकते हो ठीक है चलिए सबसे पहले इसके बैसिक समझ लेते हैं इसमें देखिए एक इंडिकेटर यह जो बना हुआ है इसमें बैसिकली चार इंपोर्टेंट पॉइंट होते हैं एक्स्रीमली फिर जोन जहां पे लोग बहुत ज़्यादा डर हुए होते हैं उसके बाद सेकंड ज पैसा ही पैसा पैसा ही पैसा सोचते रहते हैं ठीक है लेकिन हुदता गया इसका उल्टा ठीक है मार्केट में 80% लोग एक्स्रीमली ग्रीड जोन में और ग्रीड जोन में एंटर करते हैं यानि कि जब मार्केट सबसे अच्छी तेजी दिखा रहा होता है मार्केट अच्छ क्योंकि तैजी सबको पसंद है लेकिन जब गिरता है तो लोग भैबित हो जाते हैं पैनिक सेल करने लग जाते हैं और यार मार्केट गिर जाएगा वापस उतना नीचे चला जाएगा ऐसा हो जाएगा ठीक है क्योंकि उनके जो साइकोलोजिकल इमोशन होते हैं उनसे वह कंट्रोल ने कर पाते हैं और यह चीज भी बहुत सारे लोग सो टम के लिए करीते हैं तो उनको भी कोई स्टोक है और अचानक उन्होंने जब यहां पर एंट्री किये जैसे एंट्र हुए और वह स्टोक गिरना ल हुए और यार मार्केट उपर जाएगा यहीं रहेगा इससे और नीचे गिर जाएगा न्यूज पोजिटिव नहीं है सेंटिमेंट पोजिटिव यही टाइम होता है दोस्तों आपको सही स्टोक्स को पकड़के उनमें इन्वेस्ट करने का अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अगर यह चीज वापस 50-60 रुपए के आसपास आती है तो सही टाइम होता है खरीदने का हमेशा सही प्राइज पर जब शेयर स्पिट चुके हैं आ चुके हैं लेकिन हमें इंडिकेशन भी मिलना चीए कि यहां से रिवर्स हो सकते हैं ऐसा भी नहीं है कि हाँ एक्स्रेम फ स्टोक में इन्वेस्ट करने का सवी ठाइम है इससे श्ट्ॉक्स आपको पता करना हैं जीन श्टॉक्स में रिवर्सल देखने को मिल रहा है अच्छा कासा आप एंगरकत घिर चुका है और रिवर्सल देखने सवी के लिए मैं उसे सब्सक्रेशिए ने से करेंगे और सब्सक्राइब तो आपको करना ही है तो अब हम क्या करते हैं अमें यह पता चल गया इन्वेस्टमेंट करने का साई टाइम अब इन्वेस्टमेंट कहां करें इसके लिए तो बहुत ज़्यादा एनलाइसिस की जुरूत होगी तो सबसे पहले हम यहां पर चलेंगे और पत सेक्टर की चार्ट एनलाइसिस करेंगे इस से हमें यह पता चल जाएगा कि इस कंपनी के शेयर में क्या हो रहा है फिर हम आईटी सेक्टर के शेयर में से और बी जदा क्लियर चीज़ देखेंगे जीन जैसे की इसके अंदर कुछ शेयर से ठीक है कुछ कंपनी जेंटिक है अंदर क्या है जितने भी आईटी कंपनी में और भी क्या अच्छा पेटन मन रहा है उसको हम पकड़ेंगे ठीक है अब देखें मैंने आईटी सेक्टर का क्यूं उटाया उसका रिजन आपको यहां पर क्लियर पता चल जाएगा कि देखें मार्केट कुछ दिनों से दिनों और जो शेर देखें विप्रो का 600 रुपे का था वो 350 या 300 रुपे तक आ चुका था मतलब 50 परसेंट गिर चुके थे विप्रो का 600 नहीं 600 गास पास था अब इतनी गिराउट हो चुकी है कि आपको लगता है यह और गिरेंगे एक बाग दो कोरोना से पहले जो फ्लुक्चि यह है और यहां पर देंतिए हैं जहां से गिरना यहां पर देखिए यह हैड और और शॉल्डर पेटन यह इस पेटन को कि और यह इतना फिससा पराई यह इंवर्स हेड औन शोल्डर पेटन बना है यह होता एक बुलिश पेटन यह पेटन बना आपको पता चला है गिराए तो आप वापस यह बना है इसका मतलब क्या है अब यह वापस तेजी करेगा तो आने वाले टाइम में आपको तेजी दिखेने को मिल सकते हैं लगबग 34 हजार के लेवल के आज पास जो कि आईटी स्टॉक्स के अंदर आपको यह तो पता चलगे हाया बुलिश पेटन एक प्रेकाउट भी हो चुका है इस लेवल पर और बुलिश चार्ट दिख रहा है अब हम इसका स्टॉक्स देखेंगे इंफोसिस और विप्रो और टीस इस कि इन तिनों स्टॉक क्योंकि यह इंपोर्टेंट टाट इस मार्केट में आइटी को उपर ले जाने के लिए तो सबसे पहले हम वाख अब छार ले चार्ट मेने और में और चार रहते हैं जीनमें चार्ट दिख ग्रेते तो अलगलग चार्ट और अपको समझ में कि इसकी में लेकिन वह सिगनल नहीं कि यह करें करें प्दलब एपने मिल रहा है अगर में करी व् 듣ना हो ? लगबग चारसो पचास का सपास आता है कि प्रहन प्लान मना सकते हैं इन्वेश्टमंड के लिए शось Wiran आज पास टार्गेट हो सकता है तब तक अराम से हमें टार्गेट मिल सकता है लेकिन इसको जब तक इसका ट्रेंड यह भी चैंज नहीं आए अभी इसका ट्रेंड है वह बिल्कुल नेगेटिव टाइपी है ठीक है तो कुछ पोजिटिविटी इसमें है निये जो आईटी का स्टोक में दिख रहा है वैसा है नियुक्त आप इन पोसिस आप देखते हो तो इन पॉसिस ने मैच कर रहा है चूब कि हमारा इंडेक्स था उसी इंडेक्स को अकोर्डिंग मैच कर रहा है एक हमें इन्वार्स हैड्ओन शॉल्डर पैटन देखने को मिल रहा है यहां पर से कि इंपोर्टेंट एक जोन है चुकि इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रहा है तो यहां से अगर यह निकलता है कोई लेना चाहता है स्विंग ट्रेड के लिए तो वह अभी करन्ट लेवल पर बाई कर सकते हैं उनका इस्टोप लोस रहेगा लगबग सो रुपय का वह टारगेट भी वन रेशियो वन या वन रेशियो टू के आसपास सत्रा सुपचास या सत्रा सो के आसपास रख सकते हैं लेकिन अगर आपको लंबे टाइम के लिए खरीदना है तो अगर यह सत्रा सो रुपय के उपर निकल जाता है तो आप बाई कर सकते हो लगबग अठारा सो उनिसो के टारगेट के लिए अभी के टाइम पर चार्ट पेटन अच्छा बुलीश दिखाई दे रहा है हमें तो इस समय आप खरीते हो तो आपका रिस्क मेनेजमेंट अच्छा सकता है तो मिया पर टूल भी लगा के देख लेते हैं क्योंकि इसमें आप स्विंग और सोट टम लगा सकते हो और इसका मैं आपको वन डे केंडल भी बता दूंगा तो लगबग ठारा 20% का रिटन के लिए आ 5-6% आपका यहां पर आएगा तार्गेट आपको काफी बड़ा मिल सकता है यहां पर अगर यह ब्रेक आउट सस्टेंड कर जाता है बुलिश पेटन है गेब भी पेंडिंग पड़ा हुआ है ठीक है तो 6% के आसपास आपका टार्गेट इस्टो प्लो से और 20% का आपको य तीसरा है दोस्तों टेक मेंद्रा में भी कुछ मोमेंटम है नहीं है ठीक है क्योंकि यहां से देखे हर बार गिरता है यह रिजेक्शन होता है तो इस लेवल पर यह ट्रेड कर रहा है इसका मतलब क्या है कि अगर यह नीचे की ब्रेक कर देता है तो 800 तक भी जा सकता है और पर माननों कुछ यहां पर कोई रिवर्सल का इंडिकेशन हमें नहीं मिला है ठीक है यहां पर एक और इस्टोक के एसल टेकनोलोजी तो एसल टेकनोलोजी के अंदर भी एक बुलिश पेटन फोर्म हो रहा है और इसको वेलिड होना में थोड़ा टाइम लग सकता है ठीक है थोड़ा बौत तो यह है तो यहां पर देखके कौन सा पेटन मौन रहा है इसके बाद आप ब्रेक हो जाए इसका स्वींग अगें यहां से तो फिर आप YLE कर सकते हो जितना यह बना हुआ है सब्सक्राइण है यह मारा टार्गेट हो सकता है मैं सबस्क्राइब इस पहलुUM सब्सक्राइब कि अ отправ फिरोकार से किसी भी ऐनालाइसीज कर सकते हो और आपको उसके भाण मरको स्टोक्स देखने हो तो आपको वह एक्टर देखना है सारे चांट की लग culprit ट्र phi उन सेक्टर के आप एनलाईस कर लिए जिस सक्यर में चार्ट पी आशी आधिफ तया है अगर इस जाएगा और उन हम्हों से आपको आई सेयल करने के लिए मिल जाएंगे इन यह हम यहां पर इस लेवल के आसपास हमारी बाइंग आएगी इसको क्रोस करेगा तो बावन पॉइंट के आसपास हमारा यहां पर इस टोपलो से साथ सब्सक्राइब लेकिन इसमें थोड़ा टार्गेट का इश्यू हो सकता है 16-17 परसेंट का टार्गेट तो मिलने के संभावना है और थोड़ा सा इश्यू हो सकता है क्योंकि 1200 के आसपास एक रेजिस्टेंस है ठीक है मैं भी इसमें हमें थोड़ा बहुत एज़ेस्टमेंट करना पड़े या कम टार्गेट लेना पड़े तो आप 1200 तक जो स्विंग ट्रेड लेना चाहते हैं वह आ रेजिस्टेंस है तो एक बार यह जाएगा फिर थोड़ा वापस आएगा फिर वापस जाएगा फिर ब्रेक करेगा तो ऐसा कुछ हो सकता है ठीक है आई होप यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक शेर सब्सक्राइब तो जरूर कर दीजेगा और अपने इमेट अकाउंट ओपन करने ही लिए लिंक आपको कमेंट बोक्स में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा वहां से फिर यह पोस्ट अकाउंट ओपन कर सकते हैं मिलता है नेक्स वीडियो में थैंक्यू